तो आज बनाएंगे एक दम क्विक ब्रिक्फस्ट बेसन कचीला जो जाता तो लोगों ने खाया होगा बहुत जल्दी बन जाते हैं अगर आप टीचर है या फिर वर्किंग विमन है या फिर बच्चों को अगर कुछ फटा-फट नाश्ते में देना है तो बना सकते हो और इस करते हैं तो यहां पर सबसे पहले मैंने लिए है चने का बैसन इसको चान लेना है कि कोई भी चीज लीजिए कोई फ्लार हो तो चाना जरूर करिए इससे जो है एक एरिएशन आता है तो चीजे जो है बहुत अच्छे फूल थी है उसके बाद मैंने पानी लिया है और दीरे पानी आड़ करिए और हमको कुछ इस तरीकी का बैटर चाहिए जैसा वीडियो में दिख रहा है अब इसमें आड़ करेंगे हल्दी नमक लाल मिर्च और मैंने इसमें थोड़ा से गरम मसाला भी एड़ किया था और इन सबों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब अपने इस अच्छे लगती है आप 34 किप बी कर सकते हो और फिर इसके बारी कटा हुआ प्याज और तमाटर कुछ लोगों टमाटर नहीं पसंद होता तो टमाटर भी आपटा सकते हो आड़ कर सकते हो आपके उपर अब इसको पांच मिट के लिए छोड़ दिया था चाहो तो थोड़ा अच्छे से फैला देंगे मेरा थोड़ा ज्यादा मूटा हो गया था तो ज्यादा मूटा मत रखिएगा अगर तक पकाया था और यह देखिए डालते ही साइड जो है छोड़ने लगा है तो इससे पालटने थोड़ी असानी होगी और इस स्टेज पर जो घया से थोड़ी पहले अपने जो मारे स्पैचुला पूरा अंदर तक इस तरीके से घुमा देना चारो तरफ ताकि साइड से चूट जाए अब इसके बाद इसको पलट देंगे धीरे पलटिएगा अगर आपको कुछ बाहर आवाज आ रही है तो वह बारी शोरी हलकिल्की तो थोड़ी सी बैग्राउंड में जो है नौई सा सकती तो उसको अवाइट करेगा उसके बाद मैं थोड़ा से तेल डाला है एक साइड से पलटने एक बाद अब तेल डालके इसको दूसरे साइड से भी मीडिया माश पर अच्छे से पकने देंगे क्योंकि यह थोड़ा सा मूटा था हो देखिए हमारा चीला एकदम से त्यार हो गया आप चाहो तो सॉस हरी जटनिक साथ सबकर मुझे चाय के साथ अच्छा लगता है तो मैंने यहां पे जो है चाय के साथ लिए गरम अगर और बारिश भी हो रही थी तो खाने का मज़ा दूगना हो गया तो अगर आपको वीड बाइबाइं प्ली सब्सक्राब आप चानल एव गड़र धूर चानल रुड़ देख।